हेलो मेरे नियोजित नियमित बीपीएससी चयनित शिक्षक साथी, शिक्षा जगत से जुड़े तमाम प्रकार के अधिकारी और बाबू को अभिनंदन। टुडे न्यूज में आप सभी का स्वागत है फ्रेंड। नियोजित शिक्षक ट्रांसफर पॉलिसी फैसला, ये तीन फैसला आ सकता है सूत्र। इससे पहले कि आप मेरे चैनल को पहली बार विजिट करोगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो हेल्पफुल लगेगा तो लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा। जी हाँ, ट्रांसफर पॉलिसी की बात करें तो 15 दिनों में रिपोर्ट देने वाली कमेटी आज 45 दिन बीत चुका है और क्या कुछ है ट्रांसफर पॉलिसी को लेकर के रिपोर्ट। जी हाँ फ्रेंड, महिला शिक्षकों की संख्या अधिक है, इसलिए इस पॉलिसी को लागू करने में आ रही है विलंबता। और साथ ही साथ ध्यान रखना है उन सभी का जो दिव्यांग है, जो असाध्य रोग से ग्रसित है, साथ ही साथ वे जो विद्यालय से काफ़ी दूर है या नहीं जाना चाहते हैं, इन सभी बातों को लेकर के जो है बिहार के सरकारी विद्यालय में जो भी पढ़ाने वाले हमारे शिक्षक है, ट्रांसफ़र, पोस्टिंग, अनुकंपा पर नियुक्ति संबंधी पॉलिसी को बात करें तो लगभग तैयार है, लेकिन महिला शिक्षकों की संख्या अधिक होने वाली के कारण जो है फेरबदल करना इतनी आसान नहीं है। संभावना है कि पॉलिसी तैयार करने वाली कमेटी पॉलिसी रिपोर्ट को सितंबर के दूसरे सप्ताह में शिक्षा विभाग को रिपोर्ट सौंप सकती है। जैसे कि आप जानते हैं कि कमेटी गठित करने के बाद 15 अगस्त तक ये फैसला आने वाला था, लेकिन डेट बीता और वे टीम की घोषणा जो शिक्षा विभाग ने की कि स्टडी करने के लिए वो तमिलनाडु जाएगी, जो गई। जी हाँ फ्रेंड्स, अब सवाल ये उठता है कि अब क्या हो सकता है आपके ट्रांसफ़र पॉलिसी को लेकर के शिक्षकों के लिए एक गुड न्यूज। जी हाँ, आपको बताते चले कि आप जैसे कि जानते हैं कि 2025 में विधानसभा चुनाव है, उस दृष्टि से हमारे माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार आपको कह दे कि जब से ये नियोजित शिक्षक 2001 से जो पॉलिसी तीन से आई, उसके बाद से जब शिक्षा मंत्री और हमारे जो मुख्यमंत्री बने हमारे कह सकते हैं नीतीश कुमार जी ने उस पॉलिसी के अंतर्गत कार्य किए जहां शिक्षकों का सदुपयोग किए, भले ही उससे शिक्षकों का अहित हुआ हो, लेकिन ये हमारे मुख्यमंत्री हर वक्त उनका प्रयोग किए हैं चुनाव के लिए। आगे बात करें इसमें तो रिपोर्ट जो आना है, रिपोर्ट के आधार पर ही होने वाली ट्रांसफ़र पोस्टिंग में लगभग तीन लाख से अधिक को शिक्षकों को फायदा पहुंचाना है, क्योंकि चुनाव है। इस शिक्षा विभाग के सचिव बैद्यनाथ यादव की अध्यक्षता में जो कमेटी गठित हुई है, जिनका पंद्रह दिनों के अंदर रिपोर्ट देना था, वो नहीं दे पाई। हाईलाइट बिंदु क्या रहा, अधिकांश शिक्षकों की मांग जो है उनको ट्रांसफ़र पॉलिसी को लेकर के शहरी क्षेत्र में जो एस सी एस सिद्धार्थ ने उनकी उम्मीदों को जिंदा किए थे, लेकिन एस सी एस के के पाठक ने उम्मीदों को जिंदा किए थे, लेकिन एस सी एस सिद्धार्थ से उम्मीदें जो है धूमिल होती नजर आ रही है। बिल्कुल जिनका अधिक नंबर था उनको ऐसा मानना था कि शहरी क्षेत्र मिलेंगे, लेकिन वे एस सी एस जो है आपका गए। उसके बाद एस सी एस सिद्धार्थ के अधीन जब ये पॉलिसी आई तब से धूमिल हो गई। और इधर बात करें T R E three zero के रिजल्ट का इंतजार भी है। ऐसे में शिक्षकों की नई नियुक्ति के बाद कई जगह पर शिक्षकों की समस्या का निस्तारण होगा। ऐसे में पुराने शिक्षकों की ट्रांसफर पॉलिसी सामने होगी और दिव्यांग शिक्षकों को घर के पास नियुक्ति का प्रयास पहला होगा। और दूसरा बात करें तो अनुकंपा के आधार पर नियुक्ति की प्रक्रिया में कई जगहों पर मौजूदा पद नहीं है, ऐसे में नए पद को जनरेट करने में दिक्कतें आ रही है इस कमेटी के अंतर्गत। और वहीं म्यूचुअल ट्रांसफ़र की अगर बात किया जाए तो प्रभावशाली बनाने को कोशिश की जा रही है, यानी म्यूचुअल ट्रांसफ़र की एक शिक्षक वहाँ से आएंगे और यहाँ से एक शिक्षक जाएंगे। हाल की अदला बदली में पटना, मुजफ्फरपुर, गया, हाजीपुर आने वाले की संख्या अधिक है। यह पहले भी प्रीवियस वीडियो में हम कह चुके हैं कि यह पॉलिसी में कहीं ना कहीं एक बाधा बनकर के आ रही है। माना कि आपका पटना से जाने वाले शिक्षकों की संख्या 200 है किसी जिला में, लेकिन आने वाले की संख्या 1000 है, तो कैसे सम्मानित होगा? एक बड़ी मैटर निकल करके आ रहा है इस फैसले के अंतर्गत, या कमेटी की कहे जांच के सामने ये बातें आई है, तो ऐसे में दिक्कतें आ रही है। अब सवाल है कि दूसरे शहरों में शिक्षक जाने को तैयार नहीं है, ग्रामीण क्षेत्र में जाने के तैयार नहीं है, और ग्रामीण क्षेत्र के भी बहुत से ऐसे शिक्षक हैं जो आने को तैयार नहीं है, ये भी सत्य बात है। जिनका घर नज़दीक है वो क्यों जाए, असाध्य रोग से ग्रसित है क्यों जाए, माता पिता की सेवा करना वैसे ही जाए, तो असुविधा तो है, घर द्वार है, सब कुछ है, उनका एक मंदिर बना हुआ है, कह सकते हैं घर द्वार का मंदिर बना हुआ है, तो दूर क्यों जाए। अब सवाल है कि यूपी के टीचरों की संख्या अधिक है। देखिए T R E one two में यूपी की संख्या जो है, इसमें यूपी की जो टीचर है उनकी संख्या अधिक हो गई है। यूपी के टीचर जो है बक्सर, गोपालगंज, सिवान, छपरा, वाल्मीकि नगर, कैमूर में नियुक्ति चाहते हैं। उसका प्रयास है कि रेल मार्ग वाले रास्ते पर नियुक्ति हो, इसलिए शिक्षा विभाग ऑफ रिकॉर्ड बिहार के शिक्षकों की प्राथमिकता देने की मूड में है। तो बिहार की शिक्षकों को अगर प्राथमिकता दी जाए तो उनमें जो बातें निकल कर के आ रही है, दो से तीन बातें आ रही है। या तो आपको विद्यालय चॉइस का ऑप्शन दे दिया जाए, जो तीन बात आ रही है कि तीन विद्यालय ऑप्शन हो सकते हैं, या तीन प्रखंड के ऑप्शन दिए जा सकते हैं, या तत्काल प्रभाव से आपको जहां हैं वहां राजकर्मी बना दिया जाए और वेट फॉर वेट, जी हाँ वेट करना होगा आपको आवेदन देकर, जी हाँ आवेदन दे देना है कि आपकी ट्रांसफ़र पॉलिसी में जो ऐच्छिक स्थानांतरण की बातें हो रही है कि जो जाना चाहता है उसे जाने दिया जाए, जो मांग की जा रही है शिक्षा विभाग का, जो जाना चाहते हैं जाने दिया जाए, उसे ट्रांसफ़र किया जाए। जी हाँ फ्रेंड्स, तो एक बड़ी बात है ट्रांसफ़र में। देखिए पदस्थापन से ट्रांसफर पॉलिसी को नहीं जोड़िए, वो पदस्थापन दूसरा मैटर है, ट्रांसफर दूसरा मैटर है। तो ऐसे में तीन बड़े फैसले आ सकते हैं। एक तो तीन विद्यालय का चॉइस आपको मिल सकता है, या तीन प्रखंड का चॉइस मिल सकता है, या तत्काल प्रभाव से आप विद्यालय में बने रहेंगे और स्थानांतरण के लिए आपसे आवेदन लिए जाएंगे, उसके बाद ही आपके ट्रांसफ़र किए जाएंगे। हालांकि ये एक बड़ा मैटर है जिस पर बिहार शिक्षकों का ध्यान इस पर प्रतिदिन टिका रहता है। वे लगातार इस बात को पूछते हैं कि क्या हो सकता है। देखिए, जितनी दुविधा में शिक्षक है उतनी दुविधा में कमेटी भी है, उतनी दुविधा में सरकार भी है। एक बड़ा मैटर जो चार पाँच लाख शिक्षकों की एक बड़ी संख्या को ट्रांसफ़र करना एक बड़ी कठिन चुनौती है जो पंद्रह सोलह सालों में नहीं हुई। यानी लगातार ये शिक्षक मांग कर रहे थे, आज से आपका जब से बहाली हुई है यानी 2003 के बाद से ही लगातार मांग कर रहे हैं। खास करके 2012 के बाद तो पूरी तरह से दबाव में आया जब टीईटी की नियुक्ति हुई तो वैसे शिक्षक जो दूर दराज में नियुक्त हुए उनका ये लगातार मांग रहा है कि स्थानांतरण पॉलिसी को सीधा किया जाए और जो शिक्षक जहां जाना चाहता है उसे जाने दिया जाए। और तब ये बल मिला जब एस सी एस, जब हमारे के के पाठक आए और शिक्षकों पर जो है टाइमिंग को लेकर के, विद्यालय को लेकर के, विद्यालय टाइमिंग को लेकर के दबाव बनाए, उस समय यह बहुत महत्वपूर्ण हो गया था कि ट्रांसफ़र बेहद ज़रूरी है। लेकिन अब सवाल यह है कि कमेटी गठित, कमेटी कमेटी का जो खेल चल रहा है, यह यह मान के चलिए कि ये 2025 को अपने आगोश में ले लेगा। ये जो सरकार मानती है या मानकर जो चल रही है, अपनी पॉलिसी को निर्धारण कर रही है, उस हिसाब से माने तो शिक्षक भी मान के चल रहे हैं कि 2025 जो है सरकार बरगलाना चाहती है, और जो कि हकीकत भी है। तो फ्रेंड्स, जो आई है अंदर खाने से बातें ये तीन ही हैं, या तो तीन विद्यालय, तीन प्रखंड, या आप तत्काल प्रभाव से विद्यालय में बने रहेंगे और ट्रांसफ़र के लिए आवेदन लिए जाएंगे। लेटेस्ट अपडेट में आप बने रहे, इसके लिए थैंक्स। वीडियो हेल्पफुल लगा लाइक शेयर कमेंट करिएगा। Thanks for video watching.